हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। DAV Public SCHOOL से परमानेंट शिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी है, फिजिकल एजुकेशन टीचर की वैकेंसी है, मदर टीचर की वैकेंसी है, जिसमें प्री प्राइमरी के सेक्शन के लिए एनटीटी वाले, बीएड वाले भी जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट की वैकेंसी है। तो बाकी जो है नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें चेक करेंगे। तो इसमें पीजीटी टीचर्स के लिए जो सैलरी रहेगी, बेसिक पे 47,600 रहने वाली है, बिल्कुल फिक्स्ड सैलरी रहेगी। टीजीटी के अंतर्गत 35,400 सैलरी है। फिजिकल एजुकेशन टीचर की 35,000 तक सैलरी इसमें रहने वाली है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर 5 नवंबर तक जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। बेसिक पे जो है मैंने आप लोगों को बता दी, सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो है इसमें रहेगी। ऑफिशियल वेबसाइट DAV Nandraj public school, इसमें जो है यहाँ पर यहाँ पर करियर सेक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये नोटिफिकेशन जो कि न्यूज़पेपर में भी पब्लिश किया गया है और ऑफिशियल वेबसाइट पर भी है, तो यहीं से आप जो है देख लें। इसमें पीजीटी के लिए इंग्लिश, फिजिक्स और केमिस्ट्री, ये तीन सब्जेक्ट में वैकेंसी है। Number of post one for each subject, हर एक के लिए एक एक वैकेंसी जारी की गई है। पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी सब्जेक्ट में प्लस बीएड और पाँच साल का टीचिंग एक्सपीरियंस इसमें होना चाहिए। ठीक है, परमानेंट वैकेंसी है ये, तो आप देख लें। अगर आप जो है इसमें एलिजिबल हैं तो बिल्कुल अप्लाई करिएगा। फिजिकल एजुकेशन टीचर, इसमें दो वैकेंसी हैं, एक मेल की एक फीमेल की है। तो बीपीएड एमपीएड वाले तीन साल के अनुभव के साथ में अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल यहाँ पर पीजीटी और फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे और मदर टीचर के लिए भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। मदर टीचर में जो है फॉर प्री प्राइमरी सेक्शन के लिए, जिसमें एक वैकेंसी है, ग्रेजुएशन के साथ में एनटीटी वाले और बीएड वाले भी जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें तीन साल का टीचिंग एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। लैब असिस्टेंट के लिए सब्जेक्ट हैं बायोलॉजी वाले और फिजिक्स वाले, जिसमें एक वैकेंसी है। तो क्वालिफिकेशन बीएससी फिजिक्स, बायोलॉजी या फिर बायोटेक्नोलॉजी अगर आपने किया हुआ है, एक साल का इसमें अनुभव होना ज़रूरी है। बेसिक पे जो है आपकी seven pay commission recommendation along with DA as per school norms. यहाँ पर तो आपको सैलरी नहीं दिख रही है, लेकिन इसका जो नोटिफिकेशन है इससे पहले वाला, इसमें आप जो है सैलरी देख सकते हैं, जिसमें पीजीटी के टीचर्स को जो सैलरी है यहाँ आप देखें बेसिक पे जो है forty seven thousand six hundred है, ठीक है। टीजीटी में यह सैलरी forty five thousand nine hundred दी जाती है। पीआरटी के लिए thirty five thousand four hundred और फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड तक। तो मदर टीचर की जो सैलरी है वो आप मान सकते हैं कि यहाँ पर जो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक जो है उनको सैलरी मिल पाएगी, ठीक है। तो ये जो है ये वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है इससे पहले जो जारी हुआ था उससे मैंने जो है इसे लिया है। बाकी फ़िलहाल जो वैकेंसी आई हुई है इसमें इन्होंने सैलरी मेंशन नहीं की है, बाकी सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें ही मिल जाएंगी कैसे अप्लाई करना है। अब कैसे अप्लाई करेंगे चलिए ये देख लेते हैं। Applying on handwriting affixing a passport size photograph positively by 5th November with all testimonials and detailed biodata. तो आप लोगों को जो है खुद की हैंड राइटिंग में जो है एप्लीकेशन लिखना है, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ आपको उसमें लगानी है, बायोडेटा आपका जो है पाँच नवंबर तक पहुंच जाना चाहिए आपके सभी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी के साथ में, ठीक है। विद ऑल टेस्टिमोनियल्स यानी टेंथ के बाद से लेकर जितनी भी हायर क्वालिफिकेशन आपने गेन की है उनकी फ़ोटोकॉपीज़ आपको क्या करनी है, मेल करना है D A V N R P S at the rate Gmail dot com, इस पर आप लोगों को मेल करना है, भेजना नहीं है। Only shortlisted candidate with higher qualification and relevant experience will be called for written interview and demo. तो ये बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी है, सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, आपको मैंने बता ही दी है। पहले रिटन टेस्ट होगा, फिर इंटरव्यू रहेगा और उसके बाद जो है डेमो क्लास आपकी होने वाली है। आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड आप कोई एक टॉपिक जो कि आपका बहुत अच्छा है, जिस पर आप जो है अधिक से अधिक जो है बोल सकते हैं, दस पंद्रह मिनट तक जो है उसके बारे में बता सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, तो वो आप जो है तैयार करें, ठीक है। साथ में इंट्रो अपना तैयार कर लें। और रिटन टेस्ट के लिए आपने जो ctet का अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है तैयारी कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है DAV Nandraj public school, और ये नंदराज पब्लिक स्कूल जो है कहाँ पर है, तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर देखना होगा। यहाँ कांटेक्ट, कांटेक्ट में रीच अस पर जो है देख लेते हैं ये नंदराज पब्लिक स्कूल जो है कहाँ पर है।
तो ये देखिए, ये जो स्कूल है ये रांची में है, रांची झारखंड में ये स्कूल है। तो अब आप देख लें, अगर आपका सब्जेक्ट है, क्योंकि परमानेंट वैकेंसी जो है बहुत कम देखने को मिलती हैं, जहाँ पर फिक्स्ड सैलरी रहती है, तो ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक रहेंगे, स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.